मैं डॉक्टर मनोज मातुर हूँ, एक वेटनेरियन और एक वाइड लाइफर, मैं काफी समय ओन्रेरी वाइड लाइफ वार्डन रहा और मेरा पैशन है ब्यूटिफुल एनिमल्स को एक्स्प्लोर करना और उन्हें लोगों को बताना कि हमारी जिंदगी के लिए कितने प्रवनों में, टुकैन बर्ड्स, वूट पैकर्स और बार्बेट्स के बहुत ही करेवी रिष्टदार हैं। टुकैन अपने लार्ज और ब्यूटिफुल कलरफुल बिल्स या चौच के लिए जाने जाते हैं। और टुकैन की चौच हलो होती है और बहुत बड़ी सी जाते हैं जिनमें बॉडी साइज के अधार पर टुकैन्स, टुकैनेट्स और अरकारिज क्लासिफाई किये गए हैं। यह माइगरेट नहीं करते हैं और लोकल मॉमेंट करते हैं। टुकैन्स के इंपोर्टेंस है क्योंकि वो फलों के बीजों के फैलाव या सीड डिस्पर टुकैन्स के विंक्स उनके शरीर के आकार की तुलना में छोटे होते हैं इसलिए यह बर्ट्स पूर फ्रायर होते हैं। टुकैन्स इतने सोशल होते हैं कि एक खोकले पेड़ की कोटर में 5-6 टुकैन्स पक्षी एक साथ बड़े आराम से रह सकते हैं। इन पक्षियों को बहुत तेज आवाज या लाउड कॉल में बोलना या खराश वाली आवाज में चिलाना अच्छा लगता है। यह बहुत लाउडली कम्मिनिकेट भी करते हैं। टुकैन्स के आवाजी चिंता का विशे है और यह निश्चित है कि उनकी आबादी तेजी से घट रही है जो ह बहुत ज्यादे पॉपुलर। टोको टुकैन को कॉमन टुकैन या जाइन टुकैन के नाम से भी जाना जाता है। यह टुकैन परिवार की सबसे बड़ी और सबसे शायद प्रसिद्ध पर जाती है। टोको टुकैन सबसे बड़ा और प्रभावशाली टुकैन ही नहीं बलक कि इस बोलीविया, पेरू, अर्जेंटिना, पिरागवे और ब्राजील में पाए जाते हैं, टोको टोकें नॉन फॉरेस्ट बर्ड्स हैं, ये मध्य और पूर्वी धक्षिने अमेरिका के सेमी ओपन हैबिटेट्स की एक वाइड रेंज में पाए जा सकते हैं, जैसे कि टोकेंस में भी ये बड़ी आसानी से देखे जाते हैं, ये पंटनाल में भी पाए जाते हैं, मैं आपको बता दो, एंटनाल वर्ल्ड का एक बहुत बड़ा फेमस एरिया है, पंटनाल वर्ल जेज़ ट्रॉपिकल वैट लेंट एरिया और वर्लल का लाज़ेस फ्लॉर्ड International यानि दुनिया का सबसे बड़ा ऊशन कटी बंदिये आर्द्र बूमी शेत्र और बाड़ वाले घास के मैदानों वाला एक ट्रकर्तिक शेत्र है टोको टोकेंस इतने खुबसुरत होते हैं कि ये पूरे वर्ल्ड की जूज में पाये जाते हैं और पैट्स के रूप में भी प इसक्रति बहुत सम्विदन शील हैं इसलिए कैप्टिविटी में इनकी आहार का मेनेजमेंट बहुत खास होना चाहिए ग्रीक शब्द रमफेस्टोस का मतलब है घुमावदार चौच टोको टोकेंस को उनकी घुमावदार चौच की वज़े से रमफेस्टोस टोको के नाम से जाना जाता है हलाकि टोको टोकेंस की मोस्ट नोटेसिबल फीचर इसकी विशाल पीले नारंगी रंग की चौच या बिल है जिसमें एक ब्लैक टिप और एक बेस होता है जिसकी लंबाई 16-23 cm तक होती है चौच के निशले हिस्सों और कल्मन पर गहरा लाल नारंगी कल्मन अपर मेंडिबल या उपरी जबडे का डॉर्सल या प्रस्टियर रिज होता है बिल या चौच देखने में तो बहुत धारी लगती है लेकिन दरसल ये अंदर से बहुत खोकली होती है और हलकी भी बहुत होती है बिल सेक्सवल डिस्प्ले के लिए सेक्सवल ओर्नाम होती है आखिर इतनी बड़ी चौच जो है अपने शरीर के आकार की तुलना में टुकेंस सबसे बड़ी चौच वाले पक्षियों में से हैं वस्तुते टोको टुकेंस की बिल या चौच इस पक्षी के रिलेटिव बाडी साइज के नजरे से किसी भी एनिमल के मुकाबले ल तुकेंस की जीब उसके बिल के बराबर ही लंबी होती है और चप्टी फैदर लाइक होती है इसका काम इसके फूड को गले के अंदर धकिलना होता है रिसर्च से पता चला है कि बिल बॉडी हीट एक्सचेंज के लिए लार्जर सरफेस एरिया प्रदान करती है बिल में सु तोको टुकेंस की बॉडी में हीट एक्सचेंज की इंपॉर्टन बायो मेकेनिजम के लिए थर्मल रेडियेटर का ρूप में काम करता है तोको टुकेंस इसपस्ट रूप से कॉंटरास्टिंग प्लुमेज या पंक विन्यास वाले होते हैं शरीर ज्यादे तर सफेद गले और एक लाल वेंट के साथ काला ही होता है। टोको टोकेंस की आँख ब्लू महसूस होती है लेकिन ऐसा होता नहीं है। दरसल उसकी आँख तो काली ही होती है लेकिन उसके चारों तरफ एक ब्लू कलर की रिंग पाई जाती है। और उसके बाहर एक औरेंज कलर की रिंग भी पाई जाती है। जुविनाइल्स या कम उम्रपक्षी व्यसकों की तुलना में कम कलरफुल और शॉर्टर बिल्ड होते हैं। तुकेंस की साउंड्स और कॉल्स इतनी लौड होती हैं कि उनकी चटर और फ्रॉग लाइक क्रॉकिंग कॉल्स यानी चटर पटर बगबग और मेंडग जैसी तेडी मेडी अजीब सी तेज तर्रार आवाज हैं जिसे अकसर हर कुछ सेगंड में दोराया जाता है लगबग आने निश्क्रीता की अवधी होती है टुकेंस सरवभक्षी सरवाहरी या ओम्निवॉर्स हैं एक ऐसा बर्ड है जो वेजिटेरियन और नौन वेजिटेरियन दोनों तरह के खाने पर जीवित रहने और उर्जा और पोशक्तत वो प्राप करने की शमता रखता है यह मुख् आने पर बेरीज, नर्ट्स, इंसेक्स, फ्रॉग्स, स्मॉल रेप्टाइल्स, स्मॉल बर्ड्स और उनके अंडे और चूजों को भी खा लेते हैं टोको टुकेंस पेडों में आर्बोरियल लाइफ बिताते हैं यह जादे तर ऐसी जगों पर रहते हैं जहां बहुत बड़ यह बहुत जादा सामाजिक या सोशल बर्ड्स हैं यह अपनी ही प्रजाती के अन्य पक्षियों के साथ बहुत जादे इंट्रेक्ट करते हैं सोशल बर्ड्स के इस व्यावार के आधार में फीडिंग, बेटर मेनेजमेंट और सबसे बढ़कर शिकारियों से सुरक्षा शा टोको टोकेंस का लाइव स्पान या जीवन काल 10 साल से लेकर 20 साल या उससे भी अधिक हो सकता है, उडान या फ्लाइट के दौरान इनकी टॉप स्पीड 64 किलोमेटर पर आवर तक हो सकती है, शरीर का वजन या बाडी वेट 500 से 876 ग्राम या बहुत जादा 1 किलो ग्राम तक 556 ग्राम वजन की होती है, लेकिन नर या मादा टॉकी टॉकेंस प्लूमेज या शरीर की रचना के आधार पर एक से होते हैं, उनके साइज और वजन के डिफ्रेंस के अलावा पक्षियों में और कोई फर्क नहीं पाया जाता है, इन बर्ड्स की लेंथ 55 से 70 सेंटीमीटर, विंग स्पान 80 to 100 सेंटीमीटर, पूँच की लेंथ 14 to 18 सेंटीमीटर होती है, आईए, अब हम नर और मादा टॉकी टॉकेंस के मेटिंग बहेवेर के बारे में कुछ जानकारी प्राप करते हैं, ये मोनोगैमस रिलेशन्शिप को फॉलो करते हैं, यानि एक बार में एक नर एक मादा के साथ ही रहता है और मेटिंग करता है, नेस्टिंग या घोंसला बनाना सीजनल होता है, लेकिन बनाने का टाइमिंग अलग-अलग शेतरों में डिफरेंट हो सकता है, नेस्ट या घोंसला टिपिकली पेड़ों की उँची जगों पर बनाय जाते हैं, उनमें एक reproductive maturity या यौन पर इपकवता तीन से चार साल की एज में आती है। इनकी reproduction cycle वार्षिक या annual होती है और breeding season spring या बसंत में होता है। मादा टोकी टोकेन नर से मिलने के कुछ दुनों बाद तीन से चार अंडे देती है। नर और मादा दोनों ही अंडों को incubate करते हैं और 17 से 18 दिन के बाद उनके बच्चे उसमें से निकल जाते हैं। आम तोर पर उनका clutch size तीन birds का होता है। ये पक्षी अपने और अपने बच्चों के लिए बहुत सुरक्षात्मक होते हैं। टोको टोकेंस altricial होते हैं, उनके newly has chicks relatively immobile होते हैं। चिक्स के ना तो feather होते हैं और ना ही वो अपना food अपने आप ले पाते हैं। इनकी eyes commonly closed होती हैं, chicks helpless पैदा होते हैं और इनको लंबी अवधी तक अपने वयस्क माता-पिता द्वारा care की अवशकता होती है। करीब 43-52 days के बीच ये chicks अपने माता-पिता की सगन care में रहते हैं। क्यारे दोस्तों, nature ने इस planet पे न केवल हमको बनाया, बलकि countless animals को भी बनाया, जो कि अगर हम उनको explore करते हैं, तो हम ये जान पाते हैं कि वो कितने special हैं। हमने आज टोकी टोकेंस के बारे में जाना और ये भी जाना, ये कितना special और खुबसूरत bird है। यकीन मानिए, अगर ये धरती पर बने रहेंगे, तो हमारी भी existence बनी रहेगी। मेरे चैनल को subscribe और comment करें कि आप क्या जाना चाहते हैं। भविश्य में भी मैं आपको बहुत interesting और बहुत खुबसूरत animals के बारे में बताता रहूँगा। तब तक के लिए good bye और नमस्ते। चैनल को बहुत ю के बारे में लोज pag और में Źे पांपको पर खुबसूरत Laut ये के बारे मिए